अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी cape top, जो कि एक रिक्वेस्टेड वीडियो है और ये वीडियो का थोड़ा सा पार्ट जो है वो इस तरह से है, बाकी आगे वीडियो जो है वो बिल्कुल नॉर्मल नज़र आएगी, तो प्लीज़ कोप अप कीजिएगा। और मैंने अच्छे से डिटेल में सब चीज़ें जो है वो लिखती हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने जो है वो टिश्यू फैब्रिक लिया है, इसकी जो लंबाई है वो 74 है, ठीक है, और इसकी जो विड्थ है वो 45 इंचज़ है। ये डबल में मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। आप अगर बाज़ार से लेंगे तो टिश्यू फैब्रिक आप जो है वो 1.5 मीटर बड़े अर्ज़ का ले लीजिएगा, ठीक है। और आप ऑर्गेन्जा फैब्रिक में भी इसको बना सकती हैं, लेकिन टिश्यू थोड़ा मजबूत फैब्रिक होता है तो उसके उसका मैं ये टॉप जो है वो बना रही हूँ, ठीक है। ये मेरे पास एक लहंगा था जिससे ये मैं टॉप जो है कन्वर्ट कर रही हूँ। अब मैंने फैब्रिक को जो है फोर फोल्ड कर लिया है और इस टॉप की मैं लेंथ 23 इंचज़ ले रही हूँ। अगर आप 25 टू 26 इंचज़ लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो चौड़ाई का मार्क है वो उसमें सात इंच का तीरा है, बाईस इंच के मेरे स्लीव्स हैं और आप भी अपने अकॉर्डिंग इसी तरह आप पहले तीरा मेयर करेंगी, फिर स्लीव्स, और उसके बाद हमने सेवन इंचज़ जो है वो एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है। तो टोटल जो है वो मेरी ये चौड़ाई यहाँ से छत्तीस इंच हो गई है, ठीक है। आपका जो है स्लीव साइज़ और जो तीरा है वो डिफरेंट हो सकता है, ठीक है जी। ये मैं मीडियम टू लार्ज साइज़ बना रही हूँ। तो यहाँ पर जो है वो फोर फोल्डेड हमने फैब्रिक बिछा लिया है और लेंथ और विड्थ का निशान हम लगा लेंगे। और यहाँ पर हमने जो है वो सर्कल शेप में निशान नहीं लगाना, बल्कि हमने थोड़ा सा तिरछा कर देना है गुलाई को, ठीक है। ओवल शेप जो है वो हम ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए मैं हल्के हाथ से जो है वो निशान लगा रही हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि इसका जो निशान आपको थोड़ा थोड़ा नज़र आ रहा होगा कि आपने ऊपर से तिरछा मिला देना है जाकर, ठीक है। स्लीव्स का जो पोर्शन है वहाँ पर आपने जो है वो तिरछा मिला देना है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। घर में हमारे पास इस तरह के ऑर्गेन्जा के दुपट्टे वगैरह भी पड़े होते हैं जो कि यूज़ में नहीं आते, तो उसका भी आप ये cape top बना सकती हैं। बहुत ही ये ट्रेंडी है और हर तरह के जो है वो ड्रेस के ऊपर आप इसको पहनेंगी तो बहुत एक एलिगेंट जो है ना लुक आएगी। आप इसको मैक्सी के ऊपर भी पहन सकती हैं और प्लाजो के ऊपर भी पहन सकती हैं। अच्छा जी, यहाँ पर हमारी कटिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो ऊपर से जो है ना हमने नोक नहीं बनानी, बल्कि थोड़ी सी गुलाई करनी है, ठीक है। तो वो मैं हल्की सी जो है ना वो गुलाई की शेप कर रही हूँ, ठीक है। और मेरा ये जो टिश्यू फैब्रिक है ये सेल्फ प्रिंटेड है, डबल शेड में है।
अच्छा जी, अब यहाँ पर हम नेक का निशान लगाते हैं। तो नेक हमें कोई ज़्यादा नहीं बनानी, डीप, हमें डीप जो है वो ढाई इंच लेनी है और जो उसकी विड्थ है वो आठ इंच लेनी है। आठ से नौ के दरमियान आप ले सकती हैं। इसमें फ्रंट और बैक का नेक जो है एक ही साथ कटेगा, यानी इसमें फ्रंट और बैक नहीं है, आप दोनों साइड्स को जो है वो यूज़ कर सकती हैं। इसकी हम जो है वो कटिंग कर लेंगे और मैं आपको दिखाती हूँ कि गले में से हमने छोटा सा जो है वो हमारा पीस ये निकला है, ठीक है। नेक हमने ज़्यादा बड़ा नहीं करना क्योंकि हमने नेक को सिलाई करना है तो उससे भी थोड़ा सा नेक बड़ा हो जाएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट निशान है, ये हमने लगाना है तकरीबन सत्रह इंच पर वेस्ट, यानी जहाँ पर हमारी चुनटें पड़ेंगी यहाँ पर ये निशान लगाकर इसको बिल्कुल सीधा आगे तक मिला देना है। आप ये निशान जो है वो पंद्रह, सोलह और सत्रह इनके दरमियान में लगा सकती हैं। और इस निशान को मैंने अच्छे से आयरन कर लिया है ताकि जो है ना हर जगह छप जाए निशान। ये देखें, इसकी कटिंग कुछ इस तरह से होगी, ये बिल्कुल गोल नहीं है, ये ओवल शेप में आ रहा है। ये निशान आपको लेंथ के और विड्थ के नज़र आ रहे हैं और ये हमारा जो पार्ट है ये वेस्ट का है, ठीक है। ये ये छोटा सा जो हमारा नज़र आ रहा है आयरन के निशान, ये हमारी वेस्ट का निशान है, ठीक है जी। कटिंग इसकी यही है, सिंपल सी। अब यहाँ पर हमने जो है वो इस टॉप पे ये स्टिच करना है। बहुत ही बारीक किनारी हमने कर देनी है गले में भी, और हमारा जो नीचे का घेर है सारा उसमें भी हमने किनारी कर देनी है। आप चाहें तो जो है वो धागे वाली पीको जो होती है वो भी करवा सकती हैं। यहाँ पर देखिए मैंने नेक लाइन को और जो घेर है हमारा उसको जो है वो बहुत ही बारीक यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अगर हम इसको अलहदा से चेपी पर या मगज़ी लगाकर गला बनाते हैं ना तो वो नीचे से विजिबल होगा, तो इसलिए आप इसको ही गले को ही हल्का हल्का जो है वो इसको गुलाई में सिलाई लगा लें। अच्छा जी, अब वेस्ट में जो है ना अंदर की तरफ नेफा बनेगा, तो उसके लिए मैंने ये लेफ़्ट ओवर फैब्रिक से दो पट्टियाँ बारीक सी ली हैं, एक इंच चौड़ी, एक तरफ इसकी जो है वो किनारी हुई है और दूसरी तरफ हम खुद सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ पर ये जो वेस्ट वाला निशान है जो आयरन से हमने लगाया है, इसके ऊपर रख के जो है वो हमने इसको नेफा बनाना है इस तरह से। सीधा सीधा जो है हमने सिलाई लगा लेनी है। और यहाँ पर ये जो दोनों निशान मिल रहे हैं ना हमारे, यहाँ पर तकरीबन हमने ढाई से तीन इंच जो है ना वो सिलाई से बंद कर देना टॉप को, ठीक है। ये देखें, यहाँ से हमने सिलाई लगाकर बंद कर देना है। मैं अभी आपको स्टिच करके भी दिखाऊंगी सारा, पूरी डिटेल से मैं आपको समझाऊंगी। ये देखें, ये हमें हमारी एक सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी, आ, ये मैक्सी के ऊपर जो है वो पहना जा सकता है, प्लाजो के ऊपर भी पहना जा सकता है। तो इंशाल्लाह बाकी रिक्वेस्ट भी मैं उन पे वीडियोस बना रही हूँ, इंशाल्लाह अब रेगुलरली मैं आपके साथ शेयर करूँगी वीडियोस। तो अगर आपको भी कुछ सीखना है तो मुझे फेसबुक पेज पर आप पिक्चर सेंड कर सकती हैं। इसमें थोड़ा बहुत झोल आएगा तो उसको आप, उसकी खैर है, हम इसमें जब इलास्टिक डालेंगे तो वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अच्छा जी, अब यहाँ पर ये ढाई तीन इंच जो है ना वो हमने ऊपर ही रख के सिलाई से बंद कर दिया। ये ये देखें, सिलने के बाद कुछ इस तरह का ये दिखेगा। ये हमारा नेफा भी नज़र आ रहा है और बाकी भी सिलाइयाँ हमने लगा के कवर किया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने इलास्टिक डालना है इसके अंदर, ठीक है जी। अब ये देखें, जो हमारे नेफे हैं ना उनको थोड़ा थोड़ा छोड़ के हमने सिलाई लगाई है ताकि हम इलास्टिक उसमें से गुजार सकें, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने जो है वो बहुत ही बारीक इलास्टिक लिया है, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने ये इलास्टिक कितना डालना है। जितनी आपकी वेस्ट है उसको आपने जो है वो डिवाइड कर देना है टू पे, और जितना भी आपका आंसर आएगा उसमें फोर इंचज़ आपने ऐड कर देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर मेरी वेस्ट थर्टी फोर है, इसको मैं टू पे डिवाइड करूँगी तो सत्रह आएगा, इसमें चार इंच जो है वो ऐड करूँगी तो इक्कीस इंच की इलास्टिक मुझे चाहिए, ठीक है। ये देखें, इक्कीस इंच का इलास्टिक मैंने लिया है। अब यहाँ पर बालों में लगाने वाली जो पिन हो, होती है उसी को इसके अंदर से गुजार के हमने जो है वो इलास्टिक डालना है। सेफ्टी पिन से भी आप डाल सकती हैं। ये देखें, ये दोनों नेफे हैं, एक तरफ से हमने डालना शुरू करना है और घुमाते हुए हम दूसरी तरफ से निकाल के इलास्टिक को अच्छे से टांके लगा के पक्का कर देंगे। ये देखें, अब दूसरी साइड आ गई है तो हम दूसरी साइड में भी इसको इसी तरह ही गुजार लेंगे।
इलास्टिक डालने से ये होगा कि अगर आप बेल्ट के बगैर भी पहनना चाहेंगी ना तो ये वैसे भी बहुत प्यारा लगेगा, लेकिन हम इसके लिए बेल्ट भी तैयार करेंगे। ये देखें, ये कितनी खूबसूरत इसकी फ्रिल जो है वो बन गई है। अच्छा जी, यहाँ पर मेरे पास लेस का एक पीस था, गोल्डन कलर की लेस है। आप बेल्ट के लिए कोई भी लेस, कुछ भी फैब्रिक का मटेरियल जो भी घर में मौजूद है वो आप यूज़ कर सकती हैं। ये सिक्सटीन इंचज़ ही मेरे पास था तो मैंने उतना ही ले लिया है और बाकी जो है वो दो पट्टियाँ मैंने ली हैं और ये बाईस इंच जो है वो लंबी पट्टियाँ हैं और इनकी चौड़ाई है तकरीबन तीन इंच। इसकी हम सिलाई लगा के जो है ना वो बेल्ट बना लेंगे। ठीक है, दोनों सिरे लेस के साथ मैंने जोड़ दिए हैं तो हमारी बेल्ट तैयार हो गई है। आपके पास घर में जो भी मटेरियल मौजूद है आप उसी के साथ जो है वो रेडी कर सकती हैं। अच्छा जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट है कि आपने जो है इसमें अब शोल्डर में हमने प्लीट्स डालने हैं। ठीक है, तो तीन इंच जो है वो गले से मैं छोड़ दूँगी और बाकी जो है ना वहाँ से हम प्लेट डालना शुरू करेंगे। जो प्लेट का विड्थ है वो मैं तकरीबन दो इंच रखूँगी। ठीक है, कंधे से जो है वो तीन इंच छोड़ने के बाद दो इंच चौड़ा जो है वो हमने प्लीट डालना है। ठीक है जी, इसको हम यहाँ पर पिनअप कर देंगे। आप चाहें तो ये प्लीट डाल सकती हैं, अगर नहीं भी डालना चाहती तो इस तरह भी फ्रीली आप इसको यूज़ कर सकती हैं, लेकिन डिज़ाइन में जो है वो प्लीट्स डले हुए हैं तो हम भी वैसे ही डालेंगे। ठीक है, ये दूसरा प्लीट भी तीन इंच के गैप पे दो इंच चौड़ा डाल दिया है और ये तीसरा प्लीट। ठीक हो गया। क्रीज जो है वो आप देख रही हैं ना, आयरन की ऑलरेडी लगी हुई है, तो उसी को फॉलो करते हुए हमने यहाँ पर सिलाई लगानी है। ठीक हो गया, और सिलाई लाकर बंद कर देनी है। अब दोनों तरफ हमने इसी तरह जो है वो कंप्लीट कर लेना है और यहाँ पर आप देख लें कि दोनों स्लीव जो है हमारे बराबर आए हैं और इतनी खूबसूरत ये प्लीट्स लग रही हैं ना, और सिलाई जो है वो पहना हुआ बिल्कुल विजिबल नहीं होगी सिलाई इसके ऊपर। जितना ये नाजुक कपड़ा है उतना ही ज़्यादा मजबूती से जो है वो हमने इसके ऊपर काम किया है। और स्लीव्स की जो अब तैयार लेंथ है वो सिक्सटीन इंचज़ है। ठीक है, ठीक है, थ्री क्वार्टर जितनी स्लीव्स होते हैं ना उतना इसकी लेंथ तैयार आ गई है। तो यहाँ पर ये देखें हमारा जो cape top है बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइनर, ये इंडियन एक ब्रांड है meeshu, उनका जो है वो डिज़ाइन मेरे सब्सक्राइबर ने भेजा था। तो हमने ये देखें, घर में ही मेरे पास जो है वो टिश्यू पड़ा हुआ था। घर में ऑर्गेन्जा के दुपट्टे होते हैं, पुराने लहंगे होते हैं, उनको आप इस तरह से यूटिलाइज़ कर सकती हैं। और बेल्ट के लिए भी हमने कोई बाज़ार से फैब्रिक नहीं लिया। ये पहना हुआ कुछ इस तरह से लगेगा। और इसको आपने जब जो है ना वो रखना है संभाल के, तो आपने इसको हैंग करके ही रखना है, इसकी तह लगा कर नहीं रखनी, ना इसको आयरन करना है, वरना इसकी सारी जो ये फ्लफ़ीनेस है ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो यहाँ पर देखें ये कुछ इस तरह से लगेगा और बहुत ही खूबसूरत, बहुत एलिगेंट लगेगा। ये फ़िलहाल मैंने आपको बेल्ट अटैच करके दिखाई है, लास्ट में मैं आपको पहन कर भी थोड़ा सा दिखाऊंगी कि ये बहुत खूबसूरत आया था, फिट आया था बिल्कुल। किसी भी कलर में आप इसको बना सकती हैं और ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये किस तरह का लगा डिज़ाइनर cape top. दुआओं में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।